हाई दोस्तों चलिए जो हमारे NCRT का वस्तोनिस्टूर का जो प्रसनों का जो चल नहीं थी स्रीज उसको हम काटीनू करते हैं आज हमारा चेप्टर 6 है महरी समराज का जो की प्राचिन तियास का था ठीक है चलिए स्टार्ट करते हैं प्रथम भारतिय समराज किस ने स्थापेट किया था इसका सही ओप्शन होगा ऑप्शन सी चंद्गुप्त मऊरी ने चंदुप्त मऊरी भाषत का परथम एतिहासिक सम्राट था चंद्गुप्त मऊरी का जन्द 340 इसापूर में पाठेल पुत्र में हुआ था चंदगुत मौरी ने लगबत 322 सपूर में अपने गुरू बिश्णुगुप्त अथवाच्याणक की जने कोटिली भी कहा जाता है किस आयता से मगद सामराज के अंतिन सासक घना नंद को पराजित का मौरी सामराज की स्थापना की तथा इसकी राजधानी पाटिल पुत्र बनाई इसने मगद पर 24 वर्शों तक सासन किया यह भारत को सरपर्थम राजनेतिक रूप से एक पद्ध किया बहुत धिम जैन गुरंथों में उसे मौरी च्छत्रिय कहा गया है कि कुशन नंबर 2 कि सेंट्रो कोट्स की चंदगुप्त मौरी के रूप में पहचान किस ने क इसका सही अंसर होगा उप्पशन ए विलियम जोंस ने सर पर्थम सर विलियम जोंस ने सेंट्रो कोट्स की पहचान चंगुप्त मौरी से की थी ग्रीक और लाटिन लेखों में चंगुप्त को क्रमसाड ऑर इंडरो कोट्स के नम से जाना जाता है जबकि रुद्द्दामन के जूनागड़ फिलेग में इन्हें चंद्रगुप्त के नाम से सम्मधुत किया गया है। चले आगे चलते हैं। चंद्रगुप्त मौरी के पस्चाद शिंघासन पर कौन बैठा था। इसका सही अंसर होगा। ऑप्शन सी बिंदुसार चंद्रगुप्त मौरी ने जैन मुनी भद्र बाहु से जैन धर्म की दिख्छा लिए। और स्रोण बेल गोला जो की मैसूर में है चला गया। जहां 298 इसापूर में हुपवास पधती द्वारा सरीड त्याग दिया। इसे जैन्धर में सनलेखना या संथारा कहा जाता है। चंद्रगुप्त मौरी की मृत्यू के पश्चात उसका पुत्र बिंदुसार 298 इसापूर से 273 इसापूर सम्राट बना। इननानियों ने इसे अमित्र केट्स या अमित्र घात अथुवा सत्र बिंदाषक कहा है। ठीक है दोस्तों अगला कोशन चंद्रगुप्त मौरी का सामराज उत्तर पस्चिम में कहां तक था इसका सही आंसर होगा अप्शन डी हिंदुकुष परबत तक चंद्रगुप्त मौरी का सामराज उत्तर पस्चिम में इरान फारस से लेकर पूर में बंगार तथा उत्तर में कस्मीर से लेकर दक्षिण में उत्तरी करनाटक मैसूर तक बिस्रित था विशन्ट के नुसार हिंदुकुष परबत भायत की प्राकृतिक सीमा थी पाटिल पुत्र इस विशाल समराज की राजधानी थी रुद्रदामन के जुनागड़ विलेक से पस्मी भारत पर उसका अधिकार प्रमारित भी होता है अगला कोशन शेल्यूकस जिनको अलेकजंडर द्वारा सिंध्यों अफगानिस्तान का प्रसासक निउक्त किया था को किस भारती राजा ने पराजित किया था इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी चंद्रगप्त मौरी ने सिकंदर के सरबाधिक योगी सेनपति सेल्यूकस ने उसकी मिलित्यू के बाद सिकंदर द्वारा विजित प्रदेशों पर पुना अधिपत्ती इस्थापित करने के लिए 305 इसापुर में भारत पर अक्रमण किया परन्तु मौरी शाशक चंद्रगप्त से सेल्यूकस को पराजित होना पड़ा। उसने सेल्यूकस की पुत्री से विवा किया तता दहेज में हेरात, कंधार, मकरान वा काबुल प्रांत प्राप्त किया। बद्रे में चंद्रगप्त ने उसे 500 हाथी उपहार सुरूप दिये। प्लूटार्ग के अनुसार चंद्रगप्त ने 6 लाख सेना लेकर संपूर्ण भारत पर अपना आधिपत इस्थापित किया। प्राचीन भारत में कौन सी एक लिपी दाईं और से बाईं और लिखी जाती है। नैशन, प्रिंशेप, नौरिश, लाइशन, कनिंगम आधिविद्धानों को चाता है। सहबाजगड़ी और मान सहरा के ब्रिध के ब्रिहद शिला लेक खरोष्टी लिपी में है। जबकि ब्राम्ही लिपी बाईं से दाईं और लिखी जाती है। Q7. चंद्रगुप्त माउरी के दर्बार में भेजा गया युनानी राजदूत को इसका सही ऑप्शन होगा। Q7. मेगस्तनीज, चंद्रुप्त माउरी के दर्बार में युनानी शासक से ल्यूकस निकेटर ने मेगस्तनीज नामक राजदूत भेजा। चंदुरुप्त ने बस्यमोतर भारत में ततकाली निवनानी सासक से लुकस निकेटर जो सिकंदर का सेनापती था 305 इस्तापूर में पराजित कर दिया। मेगस्तनीज ने इंडिका नाम पुस्तक में मौरी काली सामाजिक आर्थिक योम राजनितिक ब्योस्तागा बिस्तरित विवरण दिया है जबकि पाटली पुत्र को शमानांतर चत्रभुच कहकर पाली ब्रोथा के नाम से संबोधित किया तथा नगर के पदारिकारियों को समा करने के लिए भेजा था बिंदुशार ने असोक को किस विद्रो को समाप्त करने के लिए भेजा था इसका सही आंसर होगा ऑप्षन वी तक्षिशिला बाओधिधर्मगरंथ दिव्याओदान से ग्याद होता है कि बिंदुशार 292 इसापुर्व से 278 इसापुर्व के समय कर दो विद्रो हुए इन विद्रोहों का दमन करने के लिए बिंदुशार ने एक बार असोक को तथा एक बार शुशीम को भेजा था तरानाथ के अनुशार नेपाल के विद्रो को भी अअसोग दोरा ही समाप्त किया गया था वायू पुराण में असोग को भद्रशार जबकि जैन ग्रंथ में उसे राज वली कते या सिंग सेन कहा गया है Q9. सारनाथ इस्तंभ का निर्माड किसने कराया था? इसका सही अंसर होगा option B. असोग ने सारनाथ का स्तंभ धर्म चक्र प्रवर्तन की घड़ना का इसमारक है जिसका निर्माड असोग ने कराया था इस इस्तंभ पर निर्मित सिंग की आकरिती शक्तिका परतीक मानी जाती है बरत्मार में असोग स्तंभ के नाम से या विश्विख्या थे और इसको भात गणराजी की द्वारा भारत के राष्ट्रिय चिन्ह के रूप में स्विकार किया गया है मौर युगिन सभी इस्तंभ बलुआ पत्थरों से निर्मित है अशोक पहला भारती साशक हुआ जिसने अपने अभिलेखों की सहायता से प्रजा को संभोधित किया खोशन नमबर 10 किस अभिलेख में अशोक का नाम उलिखित है इसका सही आंसर होगा ओप्शन D मास्की का लगू सिलालेख असोग के बेक्तिगत नाम का उलेख मासकी, गुर्जरा, नेट्टूर तथा उदे गोलम अभिलेखों में मिलता है असोग का अधिकारिक नाम प्रिये दर्सी या प्रिये दसी था जूनागड अभिलेख में असोग मौरी नाम उलिखित है असोग के अभिलेखों को तीन वर्गों में विभाजित किया जा सकता है शिलालेख, इस्तम्भलेख, योम, गोहालेख असोग के प्रधान सेलालेखों में तेरवां शिलालेख, कलिंग विजेश सबसे बड़ा सिलालेख है जबकि रुम्मिन देई सबसे छोटा अभिलेख है असोग के अभिलेख पढ़ने में सफलता सरपर्थम जेम्स प्रिंसेप 1837 सबी को प्राप्थ हुई थे मौरी मंत्रिपरशद में कौन राजस्व एकत्री करण करने से सम्बंधित था मौरी मंत्रिपरशद में कौन राजस्व एकत्री करण करने से सम्बंधित था इससा सई आंसर होगा ओप्शन ए समा हर्ता मौरी मंत्रिपरशद में राजस्व एकत्री करण के लिए उत्तरदाई मंत्री को समा हर्ता कहा जाता था अंतपाल सीमावर्ती दुर्गों के देखभाल करता था, सान निधाता राजकी कोशाध्यक्ष तथा परदेश्टा भौजदारी नियाले का नियाधीश था, जबकि ब्योहारिक दिवानी नियाले का नियाधीश था मौरिकाल में कर्च वरी है तो दंड शुरूप मृत्यु दंड का प्रावदान था भाग योम बली थे इससा सही अंसर होगा ऑप्शन बी राजसु का सुरूद प्राचिन का भारत में भाग योम बली राजसु के सुरूद थे, कौटली के अर्थसास्त के अनुसार भौमी का मालिक राजा हुआ करता था, वह भौमी से उत्पन उत्पादन के लिए के एक भाग का अधिकारी था इसी प्रकार कर को भाग कहते हैं, इसी प्रकार बली भी राजसु का सुरूद था, असोक ने अपनी लुम्बनी नात्रा में भाग भौराजसु की राशी एक बटा छे से घटा कर एक बटा आठ कर दी थी, तथा बली को माफ कर दिया था अर्थ सास में बली का ताथ पर उपकर से है, जो राजा उपज के अतरिक्त भाग को परजास से लेता था, राज की भूमी की बेवस्था करने वाला प्रधान अधिकारी सीता अध्यक्ष कहलाता था किस अस्तंब में असोक ने स्वयम को मगध का समराट बताया है या अविलेक असोक को बाओध धर्माव लंबी प्रमाडित करता है असोक ने भाब्रो अविलेक में बुद्ध धम तथा संग के प्रति आस्था विक्त की है इसा सई आंसरों का ओप्षन B, मौरी शाषन में अधिकारी असो के तीसरे अभिलेग में रजुक नामक अधिकारी का आउ लेग मिलता है रजुकों के इस्थि आधुनिक जिला अधिकारी जैसे थी जिसे राज़सु तथा न्याय दोनों का अधिकार प्राप्त था असो के जो प्रमुक शिला लेग संगम राजी के विशय में हमें बताते हैं उनमें संबलित हाँ इसका सही ओप्षन होगा ओप्षन C, दो और नो, सोरी दो और तेरा शिला लेग असो के दुती सिला लेग में समाज कल्याण मनुस्य पसु चिकिस्तावा तेरुएं सिला लेग में कलिंग युद्ध के वरणन के साथ इस दोनों सिला लेग में पडोसी राज्यों के भी जानकारी प्राप्त होती है जिनमें संगम, राज्यों, चोल, पांड, सतियपुत्र, युम, केरलपुत्र, प्रमुक हैं नवा सिलालेक धम समारोव की चर्चा कथा ग्यारवा सिलालेक धम नीत की ब्याख्या से संबंधित है और क्वेशन नमबर 16 कवटेली का अर्थसास्त्र किसे से संबंधित है इसा सही आंसर होगा ऑप्शन बी राजनीतिक जीवन कवटेली का अर्थसास्त्र राजनीति सास्त्र का एक ग्रंथ है इसमें मुक्हिता राजनीतिक सिद्धान्तों का उरणन है इसमें चक्रवर्थी समराट राजा के कर्तब बिस्तृत करपणली तथा समाजिक एस्तिति पर प्रकास डाला गया है कवटिलिका राज़तु सिधान्त एउरोपिय दार्षनी माईक्या वेली के राज़तु सिधान्त से अधिकांस रूपों में समानता रखता है इस आधार पर उसे भारत का माईक्या वेली कहा जाता है अर्थसास में कुल 15 अधिकरण, 150 प्रकरण तथा 600 इसलोग है कलिंग का युद्ध किस वर्ष हुआ था कलिंग युद्ध किस वर्ष हुआ था इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी 261 हिसापूर में असोग के 13 शिलालेक से ग्यात होता है कि असोग ने अपने राज्याप से के आठवे वर्ष 261 हिसापूर में कलिंग बर्तमान और इसा पर आक्रमण किया और कलिंग की राजधानी तोशली पर अधिकार कर लिया है इस युद्ध में हुए भैंकर नसंगहार से असोग ने युद्ध नीत को त्याग कर धंब नीत को अपनाया कोईशन नमर 18 वह संत जिसने असोग को बहुत धर्म के प्रति आकर्शित किया इसा सही ओप्शन होगा ओप्शन बी उपगुप्त असोग को बहुत भिक्शु बिद्वान उपगुप्त ने बहुत धर्म में दिक्षित किया इन्हें अलग छणक बुद्ध भी कहा जाता है कलिंग के युद्ध के बाद असोग ने युद्ध नीति का त्याग करके धर्म या धंब नीति को अंगिकार किया असोग ने बहुत धर्म को ग्रहट कर लिया समराट असोग की वह पत्नी कौन थी जिसने उसको प्रभावित किया था इसका सही आंसर होगा option D कारू वाकी समराट असोग अपनी रानी कारू वाकी से अत्यधिक प्रभावित था यहाँ असोग की दूसरी पत्नी तथा राजकुमार तीवर की माता थी यहाँ एक मछवारे की पुत्री थी असोग दोरा उत्कीरण कराए गए अभिलेखों में उसकी एक ही रानी कारू वाकी कावलेख मिलता है question number 20 असोग ने शंपुन भारत में बहुत धर्म का परचार किस माध्यम से किया इसका सही आंसर होगा option B धम महा मात्रों को भेज कर असोग ने राज्यप से के चोधे वर्ष में धम महा मात्रों की निवत्ती की जिनका मुख्य कार जनता में धम का परचार करना तथा कल्यानकारी कारी करना आदी था असोग ने नैतिक उत्थान के लिए जिन नियमों की सहीता प्रसुत की उसे उसके अभिलेखों में धम कहा गया है असोग का धम राहुलो वाधिशूर से प्रेजित है तो इस प्रकार दोस्तों मौरिकाल समाथ हुआ अब हम अपने अगले वीडियो में मौरियत्तर काल को डिस्कुस करेंगे ठीक है दोस्तों बहुत-बहुत धन्यवाद कर दोस्तों बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत